हाय एवरीवन, मैं आकांक्षा, मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। Chinese recipe तो सभी को पसंद आते हैं तो आज मैं आपको Chinese bhel की रेसिपी लेकर आई हूँ। मेरे चैनल पे जो पहली बार देख रहे हैं तो वे सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरी रेसिपी पसंद आती है तो लाइक करना भी ना भूलें। तो बिना डिले के इस रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। Let get started. तो बॉयल नूडल्स को एक स्ट्रेनर में रख दिए थे ठंडा होने के लिए, तो ये ठंडा हो गया है। अब एक पैन, एक कढ़ाई ले लेंगे, उसमें फ्राई होने के लिए oil को अच्छे से गर्म कर लेना है आपको। जब अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें नूडल्स को डाल देंगे फ्राई होने तक। तो मुझे गोल्डन कर लेना है। अब फ्लेम को आप मीडियम टू हाई रखें। तो फ्राई होने तक मुझे तल लेना है। अच्छे से फ्राई होने के लिए एक साइड से गोल्डन जब हो जाए तभी इसे पलटना है। तो एक साइड से इसी तरह से आपको हल्का सा हिलाते रहना है जब तक ये गोल्डन ना हो जाए। तो एक साइड से ये गोल्डन जब हो गए हैं तो मैं अच्छे से एक साइड से पलट लूँगी और सेकंड साइड से भी आपको गोल्डन होने तक तल लेना है। तो ये देखिए दोनों साइड से गोल्डन हो गए हैं। तब मैं इसे एक प्लेट में निकाल दूँगी। आपको सेकंड बैच भी इसी तरीके से आपको फ्राई कर लेना है नूडल्स को। तो इसी तरीके से आपको जब ये गोल्डन हो जाए तो सेकंड साइड से भी पलट लिए हैं, इसे भी गोल्डन होने तक तल लेंगे। और दोनों साइड से गोल्डन हो गए हैं तो मैं इसे भी प्लेट में निकाल देंगे। सावधानी से करें। उसके बाद एक कढ़ाई में दो चम्मच oil जब गर्म हो जाए तो इसमें चॉप्ड onion और गार्लिक ऐड करके हल्का सा चला लेना है आपको। ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है, सिर्फ कच्चापन आपको हटा देना है। उसके बाद एक स्मॉल onion स्लाइस में ऐड कर देना है, इसे भी चला लेना है आपको। इसे भी हल्का सा चला लेंगे, सॉफ्ट नहीं करना है। उसके बाद चार चम्मच sczewan चटनी ऐड करेंगे।
और one teaspoon chilli sauce add करेंगे। उसके बाद one teaspoon tomato sauce add करेंगे। उसके बाद इसमें तीन चम्मच soya sauce ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद इसमें ग्रीन चिली सॉस ऐड करेंगे, इसे भी मिक्स कर लेंगे। उसके बाद वन teaspoon vinegar ऐड करेंगे, इसे भी मिक्स कर लेंगे। उसके बाद इसमें spring onion ऐड करेंगे, capsicum ऐड करेंगे, cabbage भी ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। क्रंची ही रखना है, इसीलिए इससे भी अच्छे से बस खाली मिक्स कर लेना है मुझे। इस तरीके से मिक्स कर लिए हैं। उसके बाद आपको अगर ज़्यादा आपको तीखा पसंद है तो red chilli powder ऐड कीजिएगा और नहीं तीखा पसंद है तो स्किप कर सकते हैं। और इसमें टेस्ट के हिसाब से सॉल्ट ऐड करेंगे। उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये इसे मैं मिक्स कर दे रही हूँ। उसके बाद ये नूडल्स ठंडे हो गए थे तो इसे आपको हाथों से ही क्रश कर लेना है। तो ये क्रश कर ली हूँ मैं। उसके बाद आपको ऐड कर देना है। फ्लेम को लो ही रखेंगे। उसके बाद आपको फ्लेम को ऑफ़ कर देना है, क्योंकि ज़्यादा नहीं पकाना है इसे। तो ये रेडी हो गए हैं। मैं सर्विंग बाउल में निकाल ली हूँ। इस पर spring onion से मैं गार्निशिंग भी कर दी हूँ। तो मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दे और मेरी रेसिपी कैसी लगी आपको कमेंट बॉक्स में बताना ना भूले। तो मैं अगले रेसिपी में मिलती हूँ। Okay, bye.